हेलो दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel grow with code में। तो जैसे कि लास्ट वीडियो में हमने देखा था hacktoberfest के बारे में एंड उस पर रजिस्ट्रेशन किया था। एंड जो लोग भी न्यू हैं, जो रजिस्ट्रेशन नहीं किए hacktoberfest में, वो जाकर रजिस्टर करें। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा लास्ट वीडियो के, वहाँ से आप देख के रजिस्टर कर सकते हैं एंड ये भी जान सकते हैं कि hacktoberfest होता क्या है। एंड अब इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि कैसे PullRequest आपको रेज करना है ताकि hacktoberfest में जो क्राइटेरिया है PullRequest का वो आप वेरीफाई कर सके। लास्ट वीडियो में मैंने अपना प्रोफाइल बनाया था, सारी चीज़ें की थी और मैंने बताया था कि नेक्स्ट वीडियो में मैं इस पे PullRequest रेज करूंगा एंड आपको रेपो दूंगा जिससे आप भी PullRequest रेज कर सकते हैं एंड मैं उसे मर्ज करके आपको हेल्प करूंगा hacktoberfest का फ्री स्वैग्स लेने के लिए। ठीक है, तो टेस्टिंग पर्पस के लिए मैंने एक PullRequest रेज किया, बाकी सब छोड़ दिया। ठीक है, तो मैं यहाँ पे आपको चार PullRequest दिखाऊंगा कि कैसे आपको PullRequest रेज करने हैं ताकि आपके ये फोर आउट ऑफ फोर हो सके। एंड आप देख रहे होंगे कि मैंने जो रेज किया उसको वेटिंग में डाला, वन वेटिंग। इट मीन्स कि अगर आप यहाँ पे देखेंगे नीचे पुल स्लैश मर्ज रिक्वेस्ट, तो waiting, waiting five hour, five day, seventeen hour, twenty eight minute and forty second. तो ये क्या हो रहा है, सिक्स डेज का इंटरवल है। लाइक कि जब भी आपका PullRequest, जो भी आप PullRequest opensource में कंट्रीब्यूट करेंगे तो वो क्या करेगा, अगर जो उसका ऑनर है, उस opensource का प्रोजेक्ट का ऑनर जो है वो अगर आपका PullRequest मर्ज करता है तो वो मर्ज को कंफर्म करने के लिए ये सिक्स डे का वेटिंग पीरियड लेगा। एंड विद इन सिक्स डेज आप जैसे ये सिक्स टाइमर एंड होगा और PullRequest वैलिड हुआ तो ये क्या होगा, यहाँ पे आपको वन आ जाएगा, तो ये वन बाई फोर आ जाएगा। तो मैंने ये सिर्फ टेस्टिंग पर्पज के लिए किया था और मैं यहाँ पे लाइव डेमो दिखाऊंगा कि कैसे आपको PullRequest रेज करना है और कैसे आप जैसे रेज करेंगे आप बिलो कमेंट में आके अपने ब्रांच का नेम आप मुझे कमेंट आउट करेंगे ताकि मैं क्या करूंगा आपका PullRequest अपने प्रोजेक्ट में मर्ज कर सकूं। ठीक है, और जितने भी आप PullRequest रेज करेंगे वो सारे यहाँ पे दिखेंगे और उस पे क्या-क्या हुआ है वो आपको दिखेंगे। जैसे कि आप PullRequest रेज किए, ठीक है, तो उसके साथ वो वैलिड PullRequest है या नहीं है वो दिखाएगा। अगर वैलिड है मर्ज हो गया तो ये टाइमिंग स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे आप कर सकते हैं। तो ये सब चीजें हम देखेंगे। अब आपको बताने से पहले, PullRequest बताने से पहले, मर्ज बताने से पहले मैं एक चीज के बारे में डिस्कस करना चाहता हूं जो GitHub है। गिट क्या है, एक टूल है जिसको हम लोग वर्जन कंट्रोल के लिए यूज करते हैं एंड जो प्लेटफॉर्म हम लोग यूज करते हैं वर्जन कंट्रोल के लिए उसे हम GitHub कहते हैं। ठीक है, तो गिट क्या है, एक टूल है और GitHub क्या है, एक प्लेटफॉर्म है वर्जन कंट्रोल के लिए। ठीक है, तो GitHub ये है। तो अब हम लोग इसमें करते क्या, PullRequest और उसको मर्ज कैसे करते हैं। PullRequest जो भी होता है ये एक फीचर्स होता है। फॉर एग्जांपल देखिए, आ, कोई भी opensource हुआ उसमें क्या होता है, एक फीचर्स हमने क्रिएट किया तो वो क्या करते हैं, हम लोग एक रिक्वेस्ट भेजते हैं ऑनर को कि मैंने ये एक फीचर्स डेवलप किया या फिर ये आपकी जो प्रोजेक्ट में इश्यू थे उसको मैंने डेवलप किया, आप इसको रिव्यू कीजिए, आप इसको देखिए, अगर आपको अच्छा लगता है तो ये कोड को आप अपने कोड में कंट्रीब्यूट कर सकते हैं और इसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। तो उसी को हम लोग PullRequest भेज करते हैं। जैसे ही कोई रिक्वेस्ट हमने सेंड किया through GitHub for that open source, तो वो रिक्वेस्ट जो होगा वो PullRequest होगा। और जैसे ही जो opensource का प्रोजेक्ट ऑनर है वो उस PullRequest को देखा, उस PullRequest को वेरीफाई किया एंड जो उसके इशू थे या फिर न्यू फीचर्स जो आपने ऐड किए वो वेरीफाई करने के बाद उसे लगा कि नहीं ये चीजें इंप्लीमेंट करनी चाहिए, तो वो क्या करेगा, आपका PullRequest को एक्सेप्ट करेगा। तो उसी को जब वो एक्सेप्ट करेगा तो उसको क्या बोलते हैं, मर्ज बोलते हैं। तो वो क्या होगा, मर्ज हो जाएगा आपका चेंज मेन प्रोजेक्ट में। ठीक है, ये जरूरी नहीं है कि हमेशा आप opensource, फॉर एग्जांपल अगर आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में वर्क कर रहे हैं तो उस ऑर्गेनाइजेशन के एक प्रोजेक्ट होते हैं जिसमें मेन ब्रांच होते हैं एंड अदर्स जैसे back end, front end, developer branch, ये सब सारे ब्रांचेज होते हैं। तो उसमें क्या होता है, हर ब्रांच पे अलग-अलग टीम वर्क करती है। अपन एक कोई एक team for example back end ने कोई न्यू एपीआई डेवलप किया तो वो न्यू एपीआई क्या करेगा, पुल करेगा, PullRequest सेंड करेगा मेन ब्रांच को या डेवलप ब्रांच को कि ये देखिए मैंने ये एपीआई जनरेट किया, मैंने सारे टेस्टेस किए हैं, आप इस ब्रांच को, इस न्यू एपीआई को टेस्ट कीजिए एंड अपने मेन ब्रांच के मेन कोड में आप उसको मर्ज कीजिए। तो उसको हम लोग बोलते हैं pull request and merge request. तो अब हम देखेंगे कि कैसे मैं दो GitHub का लिंक, GitHub रेपो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप PullRequest रेज कर सकते हैं। बट ये PullRequest रेज कैसे करना है वो अब हम लोग लाइव देखते हैं। तो देखिए ये दो ब्रांच, दो GitHub ओपन रेपो है, ठीक है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज एंड एक वेब डेवलपमेंट। ये दोनों रेपो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप PullRequest रेज कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें देखिए मैंने क्या किया है, मैंने यहाँ पे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में बहुत सारे डिफरेंट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के ब्रांचेस बनाए हैं, JavaScript, C plus plus, C, Go, Java, Python, ये सब सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हैं। तो मतलब आप और भी ब्रांचेज क्रिएट कर सकते हैं, बट ये इतना ही मैंने किए हैं। आपको क्या करना है, इसको अपने इस लिंक को ओपन करना है, ठीक है। एंड आप अपने GitHub पे लॉगिन किए रहेंगे, ठीक है, और नहीं किए हैं तो फिर से लॉगिन कर लीजिए। अकाउंट नहीं क्रिएट किए तो वो भी अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। क्रिएट करने के बाद लॉगिन करेंगे और इस रेपो के लिंक को ओपन करेंगे। उसके बाद ये मैंने पहले ही से कर चुका हूं तो मैं इस वाले पे बताता हूं। इसको क्या करेंगे, एक यहाँ पे स्टार पे क्लिक करेंगे एंड इसको फोक करेंगे, ठीक है। तो जैसे फोक पे क्लिक करेंगे ये आएगा ऐसे। आप क्या करना है, क्रिएट फोक करना है। तो ये क्या करेगा, एक सेम रेपो आपके कोड बेस में क्रिएट कर देगा। और जैसे ही ये फोक हुआ फिर आपको इस कोड पे क्लिक करना है एंड यहाँ से ये लिंक कॉपी करना है, ये वाला लिंक आप कॉपी करेंगे। और ध्यान दीजिए ये हमेशा एच टी टी पी एस पे होना चाहिए, ठीक है। एच टी टी पी एस पे रहेगा तो ही आप लिंक कॉपी करेंगे, या फिर इसका जिप फाइल डाउनलोड कर सकते हैं, बट जिप फाइल डाउनलोड करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ से डायरेक्ट क्लोन कर सकते हैं, ठीक है। और मैं इस चीज़ को अपने लिनक्स सिस्टम पे आपको शो कर रहा हूँ, बट आप ये ज़रूरी नहीं है कि आप लिनक्स पे ही करें, आप इसको डायरेक्ट अपने विंडोज सिस्टम पे भी कर सकते हैं, ठीक है। बट मैं लिनक्स पे कर रहा हूँ क्योंकि लिनक्स पे मेरे को GitHub यूज करना ज़्यादा प्रेफरेबल लगता है। अब आपको आना है अपने सीएमडी ओपन कर लीजिए, या फिर अगर आप लिनक्स सिस्टम यूज कर रहे हैं तो आप अपना वहाँ पे टर्मिनल ओपन कर लीजिए। वहाँ पे लिखना है गिट क्लोन एंड पेस्ट कर देना है रेपो लिंक। और ध्यान दीजिएगा कि रेपो लिंक के लास्ट में डॉट गिट होना चाहिए। जैसे आप कॉपी करेंगे तो डॉट गिट आएगा ही, तो आप वहां से ऐसे क्लोन कर सकते हैं। थोड़ा टाइम लेगा क्लोन करने में एंड ये क्लोन कंप्लीट हो गया। जैसे यहाँ पे मेरा वेब डेवलपमेंट क्लोन हुआ है। इस फोल्डर में देखिए मेरे सारे फाइल्स है, यहाँ पे जो फाइल वहाँ पे थे वही सारे फाइल्स हैं। अब इसको आप क्या करिए, वीएस स्टूडियो कोड में ओपन कीजिए। मैं भी वीएस स्टूडियो कोड में ओपन करता हूँ। जब आप वीएस कोड ओपन करेंगे तो ऐसे ओपन होगा। आपको क्या करना है, फाइल पे जाना है, ओपन फोल्डर, और जो फोल्डर का पाथ है वो देना है। तो मेरा किस पाथ पे है, डेस्कटॉप पाथ पे है, ठीक है। तो मैं डेस्कटॉप ओपन करूंगा एंड यहाँ पे ओपन कर दिया मैंने। तो यहाँ पे देखिए, do you trust author of the file folder, तो yes I trust the author पे क्लिक कीजिएगा, ये ओपन हो गया, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करूंगा, यहाँ पे टर्मिनल पे न्यू टर्मिनल ओपन करूंगा।
एंड यहाँ पे गिट चेकआउट बी एंड यहाँ पे ब्रांच नेम देना है। तो ब्रांच नेम के जगह पे आप कोई भी सूटेबल ब्रांच नेम दे सकते हैं या फिर आप अपना GitHub का यूजर आईडी दे सकते हैं, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे Grow With Code दे रहा हूँ, तो आप अपना यूजर नेम यहाँ पे दे सकते हैं। तो ये क्या किया, Grow With Code ब्रांच में स्विच कर गया। अब मेरे को क्या करना है, यहाँ पे मैंने डाउन किया एंड यहाँ पे फिर मैं क्या करूँगा, एक एसेट्स फोल्डर में एक मैं यहाँ पे फाइल बनाऊंगा हेलो डॉट एच टी एम एल। आप कोई सा भी फाइल बना सकते हैं, ठीक है, ये आप पे डिपेंड करता है। एंड जो भी आप बनाएंगे वो एसेट्स के अंदर ही बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद मैं एच टी एम एल, यहाँ पे देखिए एच टी एम एल फाइव आया, मैं इस पे क्लिक किया, ये हमारा एक एच टी एम एल का टेम्पलेट जनरेट कर दिया। और यहाँ पे टाइटल हम देंगे, आप अपना यूजर नेम टाइटल देंगे एंड जो भी लिखना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने यहाँ पे लिखा एच वन हेलो वर्ल्ड, ठीक है, मैंने सेव किया। तो अब देखिए दो चीजें हो सकती है, ठीक है। यहाँ पे एक थ्रू कमांड लाइन आप यहाँ पे गए, थ्रू कमांड लाइन कमिट कर दिए, मैसेज टिप मैसेज इंटर किए और कमिट कर दिए, ठीक है। तो वीएस कोड में ये प्रॉफिट होता है कि आप अगर यूज कर रहे हैं तो आप डायरेक्ट कमिट कर सकते हैं यहाँ पे मैसेज टाइप करके। अगर आप वीएस कोड नहीं यूज करना चाहते हैं तो टर्मिनल यूज कीजिए। टर्मिनल पे आप लिखिए गिट ऐड, तो ये क्या करेगा, ऐड कर देगा। फिर गिट कमिट एम और यहाँ पे आप अपना मैसेज इनपुट कीजिए, हेलो वर्ल्ड HTML page, मैंने ये लिखा, एंटर किया। अब ये ऐड हो गया। अब मेरे को ये क्या करना है, पुश करना है। तो गिट पुश ओरिजिन, मेरा ब्रांच नेम क्या था, ग्रो With Code. तो ये क्या करेगा, Grow With Code में कुछ टाइम लेगा एंड पुश कर देगा। अगर आपने साइन इन नहीं किया होगा वीएस कोड पे तो ये आपके डिफॉल्ट ब्राउजर पे यूज करेगा कि authorise GitHub for VS Code, आपको कंटिन्यू कर देना है। तो ये क्या करेगा, ऑथराइज हो जाएगा। और ये जब वीएस कोड ऑथराइज हो जाएगा तो हो सकता है आपसे ये भी पूछे यहाँ पे, तो आप ऑथराइज कर सकते हैं वीएस कोड को। और अगर ये नहीं पूछा है तो डायरेक्ट ऐसे ही पूछेगा और उसके बाद ये ऑथराइज कर देगा वीएस कोड को। और जैसे ये ऑथराइज होता है आप फ्रीली पुश कर सकते हैं। अब अब देखिए ये ऑथराइज हो चुका है, तो थोड़ा सा टाइम लेगा पुश करने में। एंड यहाँ पे देखिए ये क्या किया, पुश कर दिया। एंड ऐसे आपको एक मैसेज पॉपअप होगा। मैं इसको जूम करके दिखाता हूँ। देखिए ये एक मैसेज पॉपअप हुआ। अब आपको क्या करना है, आपको अपना GitHub किसी भी ब्राउजर में ओपन करना है। जैसे मैंने यहाँ पे अपना GitHub ओपन किया, तो देखिए GitHub ओपन किया तो मैंने यहाँ पे अभी पुश रिक्वेस्ट किया था, पुश किया था। तो देखिए यहाँ पे grow with code has recent push two second ago and compare and create pull request. तो मैं क्या कर रहा हूँ, अब कंपेयर एंड PullRequest पे क्लिक कर रहा हूँ। अगर यहाँ पे आपको नहीं आ रहा है, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल ये चीज नहीं आ रही है, तो आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, PullRequest यहाँ पे आएंगे, उसके बाद आप इसको एंटर कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आपको टाइटल देना है और उसका डिस्क्रिप्शन देना है। एक चीज यहाँ पे ध्यान रखिएगा, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बोल रहा है base request ghost MKG web development, यहाँ पे इस रेपो पे आप पुश कर रहे हैं, बेस इसका मेन है, मेन ब्रांच में आप पुश कर रहे हैं। तो आप चाहे तो यहाँ पे ये वाला ऐसे चेक कर लीजिएगा, ये सेम होना चाहिए। और फिर यहाँ पे हेड रिपोजिटरी यहाँ पे आपका आना चाहिए, आपका user name with web development repo and compare यहाँ पे आपका ब्रांच नेम आना चाहिए, ठीक है। एंड जैसे इस पे क्लिक करेंगे आप यहाँ पे अब क्रिएट PullRequest पे क्लिक कर सकते हैं। आपको जो डिस्क्रिप्शन देना है वो एक अच्छा सा डिस्क्रिप्शन देके आप PullRequest क्रिएट कर सकते हैं। एंड जैसे यहाँ पे ये PullRequest दिखाएगा कि able to merge, checking for the ability to merge automatic, ये जैसे ग्रीन चेक हो गया, ठीक है। अब आप अगर अपने Hacktoberfest वाले पेज पे जाएंगे फिर से और इसको क्या करेंगे, रिफ्रेश करेंगे, तो ये लोडिंग प्रोफाइल लेगा।
and one waiting. And दूसरा चीज देखिए, यहाँ पे title hello world H T M L page जो मैंने कमिट दिया था वो टाइटल पे आया एंड यहाँ पे जो PR मैंने रेज किया वो दिखा रहा है नॉट एक्सेप्टेड। यहाँ पे अभी एक्सेप्ट मैंने नहीं किया है इसलिए ये नॉट एक्सेप्टेड दिखा रहा है, बट PR रेज हो चुका है। ठीक है, तो जैसे ही मैं एक्सेप्ट करूंगा फिर से ये काउंटिंग स्टार्ट हो जाएगी। ठीक है, तो मैं जल्दी से उसे एक्सेप्ट करके दिखाता हूं कि इसका काउंटिंग स्टार्ट होता है या नहीं। देखिए जैसे मैंने मर्ज किया वैसे आपको मेल पे एक मेल आएगा फ्रॉम GitHub कि मर्ज इनटू मेन, ये वाला मेल आया, it means कि आपका PR मर्ज हो चुका है। एंड यहाँ पे रिफ्लेक्ट करने के लिए Hacktoberfest profile update once every 15 minute if you are loading the page often once every 6 hour in the background. ठीक है, ये क्या हो रहा है कि एवरी 15 सेकंड के बाद ये बस सॉरी 15 मिनट के बाद ये चेक करेगा एंड विद इन 15 मिनट ये आपको दिखाएगा कि एक्सेप्टेड हो चुका है। एंड जैसे एक्सेप्टेड वहां पे शो करता है, मैं क्या करता हूँ अभी वीडियो पॉज कर दूंगा। ठीक है, जैसे एक्सेप्टेड शो करेगा वैसे ही मैं आपको टाइमर काउंट वहां पे दिखा दूंगा। आप ऐसे ही क्या कर सकते हैं, सारे PR रेज कर सकते हैं दोनों रेपो पे मिला के 4 PR या 5 PR, मैक्सिमम 5 PR आप रेज कर सकते हैं। एंड आप अपने ब्रांच के नेम नीचे कमेंट में कमेंट कर दीजिए ताकि मैं उस ब्रांच को अपने opensource रेपो पे मर्ज कर सकूं। I think ये बहुत ज़्यादा टाइम लेगा फेच करने में, बट जैसे ही आपका pull request, merge request accept होगा एंड यहाँ पे टाइमर स्टार्ट होगा तो आपको एक ऐसा यहाँ पे मेल आएगा Hacktoberfest की तरफ से, a project maintainer has approved your first Hacktober 2024 pull slash merge request. ये मेल आएगा, it means कि आपका Hacktoberfest का जो पुल और मर्ज रिक्वेस्ट है वो एक्सेप्ट हो चुका है एंड आपका टाइमर स्टार्ट हो गया। और जैसे ही टाइमर स्टार्ट होगा वेटिंग पीरियड यहाँ पे स्टार्ट हो जाएगा। और आप यहाँ से भी देख सकते हैं, awesome your PR, uh, PR merge request has been accepted by the maintainer and is now in the 7-day review period. No action is needed and assume your PR merge request is still accepted after 7 days. It will count to towards your participation in Hacktoberfest. तो 7 डे तक अगर वो मर्ज रिक्वेस्ट एक्सेप्टेड रहता है तो वो Hacktoberfest में काउंट होगा। और इस पे जब आप क्लिक करेंगे, your PR merge request has yet been accepted by the maintainer of the repository. To accept a maintainer, either need to merge your PR, add to the Hacktoberfest accept label or leave an over, overall approving review. तो ये सब सारी चीजें होंगी तो वो एक्सेप्टेड हो जाएंगी। ठीक है, तो आप PR और मर्ज रिक्वेस्ट PR रेज कर सकते हैं और मैं वो PR एक्सेप्ट करूंगा अपने Hacktoberfest के जो opensource प्रोजेक्ट है। एंड एंड आपको अपना ब्रांच नेम एंड किस opensource प्रोजेक्ट पे आपने PR रेज किया उसको कमेंट कमेंट करना है ताकि मैं आइडेंटिफाई कर पाऊँ एंड उसे एक्सेप्ट कर पाऊँ। Thank you. अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें और अपने दोस्तों को शेयर करें जो भी Hacktoberfest में पार्टिसिपेट कर रहे हैं और उनको कोई opensource प्रोजेक्ट नहीं मिल रहा कंट्रीब्यूट करने के लिए या फिर मिल रहा है तो उनका PR एक्सेप्ट नहीं हो रहा है, तो वैसे फ्रेंड्स को आप ये वीडियो रेफर कर सकते हैं ताकि मैं उनको हेल्प कर सकूं उनके PR एक्सेप्ट करने में और Hacktoberfest के सर्टिफिकेशन फ्री स्वैग्स विन करने में।